असलाम अलेकुम, हेलो एंड वेलकुम तो फरहीं दे किचिन, आज मैं आपके साथ एक डेजर्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूं, ब्रेट पुडिंग, जो सभी को बहुत पसंद आता है और जाधा तर सबका फेवरिट होता है, लेट्स चेक दे इंग्रीटिप्स, इसके लिए में चाहिए मिल्क, हमने ये हम लिटर मिल्क लिया है इसे बॉइल करके लिग्मोम कर लिया है, और ये मैने दो पाऊं लिया है, हाफ लिटर मिल्क में दो पाऊं सपिशंट होते हैं, और अगर आप ब्रेट शीस लूज़ कर रहा हो, तो 5 तू 6 स्लाइस की ज़ए, से आप ultimate दिखाने है यह त्वन के साथ है तो अब पर्स्ट्राइत आप पाऊं Sena त्वने ए से पर्शपां आप च्वरी करें कों इसे छोटी छोटी पीसेस तोड़ करें को करका हमिजनी उब्हा Ranante इसमें मैंने 300 g sugar ले है इसे भी aadow से mix कर लें गए इसे भी अच्छ से mix कर लें अब इसमें भी mix कर रही हैं ताद के कुछ कम हो तो आप उसमें और add कर सकते है इस स्टेज में आप शुगर चक कर सकते हैं जब यह melt हो जाए तब इसे एच्छ से mix कर लेजिए पाउ नहीं तैसे नहीं से लोग वेंदूल, पाउ path Uber करते हैं अब अच्छिसे जीमिक्स हो चुके हैं अब मैं इसे विस्क कर रहे हूं पाउं अच्छे से मिक्स हो चुके हैं दूद में, अब इसमें एग्स एड़ कर रहे हूं, यह मैंने दो एग्स लिये हैं, आप ये वेट बराबर धियार रखें, बिल्कुल भी चेंजर ना करें, हाफ लिटर मिल्क में 2 पाउं and 2 एग्स, अगर जैसे जैसे आपका मिल्क की weight increase होगा, उसी तरह आप ये दोनों चीजों की quantity भी increase करें, और इसे भी अच्छे से बीट कर लें, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए, और हमें थोड़ा देर तक इसे बीट कर रहे हैं, अब मैंने मिल्क मसला यूज किया है, इसे बीट कर लें, अगर आप चाहे हैं, तो इसके बदले आप वैनिला एसंस भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने मिल्क मसला यूज किया है, इसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और थोड़ा डिपरेंट भी होता है और अब मैंने इसमे 2 तीबिल स्पान बटर एट किया है इसे भी अच्छी से मिच्स कर लें अब इसके बाद में हम 20 डिग्री पे सेट करेंगे कर्वेक्शन मोड पे अब ट्रे को भी मैंने च्छी से पहले बटर से ग्रीज कर लिया है और मिक्शर इसमें वोड कर दिया है अब मैं रेजन सेट कर रहे हूं और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है अब यह सब्सक्रा करें और हम इसे अब माइक्रोवेव करेंगे हम इसे बेग करेंगे फार्टी मीनिट्स हो चुके हैं अब टूट्पिक डाल करें आप टेस्ट कर लेते हैं अगर तूटुटिक बिल्कुल रा है याट मेंस हमारा पूडिंग रेडी है और अगर आपकी तूट्पिक वेट र सकते हैं और आप को यह रेसिपी कैसी लगी आप मुझे बताएं और प्लीज यह रेसिपी जरूर ट्राय करें इंशाललह रेसिपी आपको पसंद आएगी और मुझे बताएं कि आपको कैसी लगी और आप इसे लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें मैं चैनल को फिर मिलेंगे इंशाला नए वीडियो में ने रिस्पी के साथ आला आपिस थैंक यू